Hello friends, welcome to iExamBee, मैं हूँ Arunima और इस वीडियो में हम फोकस करेंगे Union Bank of India की जो Specialist Officer की जो vacancies आई है उसमें क्या आपको Salary and Allowances हैं? क्योंकि Number of Vacancies काफी अधिक है, Form Fill Up करने का Date अभी भी है So अगर आप देखें, तो 3rd September तक आप इस exam का Form Fill Up कर सकते हैं और जो Vacancies हैं वो काफी ज़्यादा हैं, तो अगर Assistant Manager की बात करें, Scale 1 Officer की, तो 120 Vacancy है और इहां पर chances ज़्यादा हो जाते हैं आपके selection के, क्योंकि Assistant Manager Forex के लिए जो Vacancies हैं, उसमें सिर्फ graduation नहीं चाहिए Graduation प्लस MBA भी चाहिए, और experience required नहीं है तो अगर आपके पास graduation है और MBA है, इसका detailed notification का वीडियो का link मैं description box में आपको मिल जाएगा, तो वहां से देख सकते हैं, तो ज़रूर ज़रूर आपको ये form fill up करना चाहिए, क्योंकि यहां पर competition उतना ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि ये सिर्फ graduates के लिए open नहीं है साथ ही साथ manager के लिए भी 50 vacancies हैं, और यहां पर आपको graduation MBA के साथ ही साथ 3 साल का experience भी चाहिए, तो अगर आप manager के लिए eligible हैं, scale 2 के लिए eligible हैं, तो मैं कहूंगी आप scale 2 का form fill up करें, लेकिन अगर आप scale 2 के लिए eligible नहीं है, मतलब आपके पास experience नहीं है, तो ज़रूर आप scale 1 क के लिए apply करें, यहां पर भी 120 number of vacancies हैं, जो की बहुत अच्छी number of vacancies हैं, इस वीडियो में हम focus करेंगे कि salary and allowances क्या हैं, क्यों आपको इसकी तयारी करनी चाहिए, और फिर किस तरह से करनी चाहिए, ठीक है, तो यहां पर हम focus करेंगे AM Forex, Assistant Manager Forex, जिसकी की लगभग 10 लाख र तो डिटेल में देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि क्या pay scale है, तो grade A, Assistant Manager का आप notification में देखो कि यह आपका pay scale है, 36,000 से शुरू है, basic salary, यह basic salary है, इसको आप gross ना माने, सो यह basic salary है, जिसके ऊपर आपको dearness allowance, special allowance, कुछ allowances मिलते हैं, और उसको मिला करके आपकी gross salary बनती है, इसका क्या मतलब हुआ, आप देखो 1490, 1490, मतलब जो yearly increment होगा, जब आप जॉइन करेंगे, आपकी basic salary होगी 36,000, फिर एक साल बाद उसमें 1490 एड हो जाएगा, इस तरह से 7 years तक यह एड होते रहेंगे, और फिर यह आपकी basic salary हो जाएगी, 46,430, फिर आपका yearly increment है, वो 1740 हो दो ऐसे increment मिलेंगे, यह आपका basic बन जाएगा, तो इसी तरह से यह चलता रहेगा, until कि यह 63,840 आपका basic ना हो जाएगा, जब आप join करेंगे, इस exam के अगर आप तयारी करते हैं, और थोड़ी सी भी अगर आप अच्छे से महनत करते हैं, तो आप clear कर सकते हैं इस exam को, तो आ लगग लगग 7800 के करीब location allowance and learning allowance 7800, तो यह पूरा मिला के हो गया 55K, यह जो 55K होगा, यह बनेगी आपकी gross salary, salary slip पे, तो आपका होगे in hand कितना मिलेगा, अब इसमें से कुछ आपका PF deduct हो जाएगा, कुछ आप जो advances लेंगे वो deduct होगा, तो actually आपने जो advances लिये हैं, लोन लिय हैं, उसका deduction हो रहा है, तो वो तो आपका ही money हुआ, उसको हम नहीं का सकते कि हमारा deduct हुआ, PF में जो money आपका deduct हो रहा है, वो भी ultimately you are going to get, so effectively gross salary आपकी इतनी है, अब deductions कितने होंगे, depend करेगा कि आपने कितने loans and advances लिये हैं, आगे हम देखेंगे कि वो loans and advances आप क्यों लेते ह हैं, क्योंकि उसमें भी आपको अच्छा खासा benefit होता है, same इसी प्रकार से आप अगर manager का, manager की basic salary है 48,170, assistant manager की है 36,000 और manager की है 48,170, so अगर हम यह सारा calculation करें, इसमें DA, SA, sub-add करें, तो gross salary आपकी 72,000 बन जाती है, अगर आप manager के post पर select होते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं, कि other allowances क्या है, यह तो हो गई salary slip की बात, so salary slip में मैंने कहा कि 55,000 के आपका AM के लिए, और 72,000 के आपका manager के लिए, लेकिन यह 10,00,000 और 12,00,000 पारानाम कैसे होगा, क्योंकि इसके अलावा, यह जो salary है, इसके अलावा, आपको allowances मिलते हैं, सबसे पहले देखो, least accommodation, आपकी posting जहां होती है, वहाँ पे आपका घर नहीं होगा, तो आपको least accommodation मिलता है, मतलब आप एक घर ढूंडेंगे, और उसका जो rent होगा, वो आपको office पे करेगा, वो vary करता है, place to place पे, rural areas में कम होगा, urban areas में जादा होगा, अगर मैं देहरादून जैसे city की बात करूँ, तो लगभग, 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 15,000 के करीब आपको यहाँ पे यह rent मिलता है, उसके इलावा convenience allowance, यहाँ पे आपको 35 to 40 liter petrol per month, ठीक है, तो अगर मान लो 100 rupees per liter है petrol, जो भी rate रहेगा petrol को, उसके हिसाब से आपको मिलेगा, और 40 liters, तो 4000 आपको per month, यह यहाँ पे मिलता है, यह assistant manager का है, manager के लिए यह थोड़ा-थोड़ा change हो जाएगा, थोड़ा-थोड़ा और ज्यादा हो जाएगा, तो आपका यह 15K हो गया, conveyance allowance आपका 4K हो गया, इसके अलावा newspaper allowance लगभग 500, mobile bill reimbursement लगभग 400 रोपे, cleaning allowance भी लगभग मिलते हैं, ठीक है, इसके अलावा कुछ आपके yearly allowances भी मिलते हैं, उनको भी देख लेते हैं, yearly allowances में, leave fair concession, LFC इसको बोलते हैं, तो every alternate year, आप और आप की family, आपके family members, जो आप पे dependent हैं, वो कहीं भी घूमने जा सकते हैं, और उसका सारा खर्च जो है, आप reimbursement ले सकते हो, फ एक banker के लिए, वो बहुत ही, बहुत ही अच्छा होता है, एक तो हो गया medical allowance जो आपको yearly मिलेगा, 10K के around, बट इसके अलावा भगवान न करे, आप या आपके किसी family member को, कभी ऐसी जरूवत पड़ती है, कोई तब्यत खराब होती है, आपको जो इलाज में खर्चे होते हैं, या hospitalized होना पड़ता है, hospital के जो खर्चे होते हैं, वो सारा का सारा खर्चा office bear करता है, इसमें ज़्यादा तर तो banks के tie-ups होते हैं, hospital से, और अब आप उन ही hospitals में जा करके अपना इलाज कराएंगे, और सारा खर्चा office bear करता है, ठीक है, इसके अलावा आपका entertainment allowance हो गया, ये भी करके होते हैं, इसके अलावा spectacles allowance, ऐसे छोटे-छोटे कई सारे allowances होते हैं, जिसको आप अगर मिला दे, यहां पे मैं इस चीज को minus कर रही हूं कि आपको, आपके hospitalization में कुछ ज्यादा खर्चा हुआ, तब आपके ये 10 lakh assistant manager के लिए पार है ना, और 12 lakh manager के लिए होता है, लेक कि मैं कहूंगी बहुत बड़ी बात है, सो इस exam के लिए आप जो भी तयारी करते हैं, वो वर्थ है, क्योंकि ये सारे benefits आपको और आपके परिवार को इस नौकरी को join करने के बाद मिलते हैं, अगर हम other benefits की बात करें, क्योंकि जहां भी हम money save कर पा रहे हैं, अगर हम कहीं पर पैसा बचा पा रहे हैं, अगर मालो आज एक व्यक्ति जो बैंकर नहीं है, वो बैंक से लोन लेता है, और उसको लगता है 9% interest, और आप एक बैंकर हो, आपको लगता है 7%, तो वो जो 2% का benefit हुआ, वो भी तो equal to money earned ही हुआ, आप इस तरह से इसको समझ सकते ह अगर 10 लाग की आपको overdraft facility मिलती है, मालो अचानक से आपको 10 लाग रुपे की जरुवत है, तो बैंक आपको overdraft facility दे देता है, मतलब बैंक आपको वो पैसा मुहया करता है, और जो rate of interest है, वो बाहर के लोगों को जितना लगता है, उससे 2% आपको कम लगेगा, उसी तरह से housing loan और vehicle loan, यह दो लोन आपको बहुत ही सस्तेदर पे आपको यह दो लोन मिल जाते है, festival advance, festival advance पे आपको कोई भी interest नहीं लगता है, चालीस हजार के करीब आप festival advance ले लेते हैं, और मालो चालीस हजार लिया, आप उसको 10 equal installments में आपको पे कर देना है, चार-चार हजार के 10 installments त पैसे deduct होते रहते हैं, यहाँ पे कोई interest नहीं लगता, इस तरह से कभी जरुवत है तो आप advance में salary ले सकते हैं, PL in cashment जो आपकी earned leaves होती हैं, हर 11 दिन पे आप एक leave earned करते हैं, और इसमें से कुछ restrictions होते हैं, लेकिन साल में कुछ leaves आप in cash करा सकते हैं, मतलब जो आपकी salary है, उ आम public से आपको 2% कम लगता है, लेकिन अगर आप पैसा fixed deposit करते हैं, तो आपको interest बाकी लोगों से ज़्यादा मिलता है, तो यह सारे additional benefits हैं, जो कि आपकी salary के अलावा हैं, अब इतना समझने के बाद, यह चीजे हमें मिलेंगी तो कैसे मिलेंगी, अक्सर मैं देखती हूँ कि आप इन वीडियो में तो काफे interested होते हैं कि strategy क्या है, salary क्या है, लेकिन उसको पाने के लिए जो मेहनत करनी है, जो रास्ता है, उसको तै करना नहीं चाहते हैं, तो आप एक बार समझ गए, eligible हैं, तो आपको जरूर form fill up करना चाहिए, अब इसकी तैयारी कैसे की जाए, अब यहां पर देखो, एक और अच्छी बात है, कि दो फेज में रिटेन एक्जाम नहीं है, फेज बान है और इसके बाद आपका GD इंटर्विव है, और नमबर वेकंस इतनी जादा है कि थोड़ी भी आप अच्छी तरह से महनत करते हैं, ना, सिंसियरली लग जाते हैं, आज स भी तो बहुत चांस है कि आपका एक्जाम क्लियर हो जाएगा, ठीक है, अब आप देखो, रीजनिंग है, क्वांटिटेटिव अप्टिट्यूड है, प्रोफेशनल नॉलेज है और इंग्लिश लैंग्विज है, अगर आप देखोगे तो प्रोफेशनल नॉलेज को ज्या तवज़ो, प्रोफेशनल नॉलेज को, फिर क्वांटिटेटिव अप्टिट्यूड को, और फिर रीजनिंग के 50 क्वेशन के 25 माक्स, हाफ आफ माक्स इच और इंग्लिश के 50 क्वेशन को 25 माक्स, ठीक है, तो रीजनिंग और इंग्लिश को थोड़ा सा कम वेटेज दिया अब आप किस तरह से तयारी करें, तो अगर आप बैंकिंग या अधर एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं लगने वाला है, आपके लिए जो मुश्किल वाला एरिया है, वो प्रोफेश सतरह मिनट की वीडियो है, लेकिन इससे आपको बिल्कुल एक क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा कि क्या सिलेबस है और किस तरह से आपको पढ़ना है, और बिलीव मी, इट इस नाट वेरी डिफिकल्ट, फोरेक्स नाम सुनके ही कहीना कहीना एक घबराहट सी हो जाती है, क खुद अपनी इसकी तयारी करें, सेल्फ स्टड़ी से भी कर सकते हैं, इन केस अगर आप चाहते हैं कि आपको इस एक्जाम में गाइडेंस के आवश रखता है, तो आई एक्जाम भी ओफर करता है कोर्सेज इस एक्जाम के लिए, जिसमें की आपको मिलेंगे वीडियो ले करते हैं, उनके बागी तीनों सब्जेक्ट अच्छे होते हैं, लेकिन अगर आप उनमें से हैं, जिनका की फॉरेक्स पर पकड़ है और उन तीनों पर नहीं है, तो आपको जो हम ये वीडियो लेसंस देंगे, ये सारी चीज़े देंगे, लाइव क्लासे और सब कुछ वो होगे, तो वो पूरा कम्प्लीट कवरेज होगा, पहले तो मैं कहूंगी कि आप आप आइग्जामबी के जो यूट्यूब चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर ले, उसको काफी वीडियो हैं, और यूबी आई से ले फॉरेक्स से रेलेट जितने वीडियो हैं, वो आपको ड इसमें प्रोफेशनल नॉलेज के लिए हमारी जो नई फैकल्टी हैं, Mr. Nagrajan, so आपका फॉरेक्स का पूरा सिलेबस कवर करेंगे Mr. Nagrajan, he is ex-manager RBI, 30 सालों का इनका experience है RBI में, अलग-अलग various departments में, साथ ही साथ 5-plus years का इनका teaching experience भी है, जिसमें की banking, trade, finance and forex पे इनकी काफी अ जबराहट हो रही है, तो आप जरूर आइग्जांबी कोर्से के लिए इन्रोल करें, और यहां पर एक बहुत ही अच्छा ओफर है, आपके लिए, आपके लिए, आइग्जांबी के सारे online कोर्से पे, अभी 50% ओफ है, जो किसी भी moment खतम हो सकता है, इसका कोई time period नहीं हो सक सकते हैं, आइग्जांबी के किसी भी कोर्स में, अगर आपने अभी तक नहीं डिसाइड किया, आप इलिजिबल है और डिसाइड नहीं किया है, तो I will strongly suggest, strongly recommend, that Union Bank of India ने आपको एक बहुत अच्छी अच्छी अपरचिनिती दी है, और आपको इसका फाइदा उठाना So thank you friends, thanks for watching.